Hello friend, welcome to my channel beautiful easy life. आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने रेगुलर शैम्पू में ऐसा क्या मिला के लगा सकते हैं जिससे कि आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम नहीं होगी, बालों का झड़ना भी रुक जाएगा और ये आपके बालों को सफ़ेद होने से भी बचाता है। अगर आपके बालों की लंबाई रुक गई है तो वो बढ़नी शुरू हो जाएगी। फ्रेंड, आज मैं आपको एक ऐसी होम रेमेडी बताने वाली हूँ जिसमें आपको बिल्कुल भी पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है और आप इससे अपने बालों की सभी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। फ्रेंड, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि शैम्पू में आप ऐसा क्या मिला के लगाएंगे जिससे कि आपके बालों की लंबाई बढ़नी शुरू हो जाएगी। देखिए, शैम्पू आप रेगुलर जो भी यूज़ करते हैं, जो आपके हेयर पे अच्छे से सूट करता है, आप उस शैम्पू का प्रयोग कर सकते हैं। बस आपको शैम्पू में मिलाना होगा प्याज का रस। आपको लेना है एक लाल प्याज, उसे अच्छे से क्रश करके उसका रस निकाल लेना है। फ्रेंड, प्याज का जो जूस होगा ये हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छे रिजल्ट देने वाला है। अगर आप शैम्पू में प्याज का रस मिलाकर लगाते हैं, अपने हेयर को वॉश करते हैं इस शैम्पू से, तो ये आपके बालों की लंबाई को ज़रूर बढ़ाएगा, बालों से डैंड्रफ को रिमूव कर देगा। देखिए, प्याज में होता है सल्फर, जो कि हमारे बालों से जितने भी डैंड्रफ होते हैं उसे रिमूव करता है। साथ ही अगर आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं तो उन्हें भी ये रोकता है। काफ़ी हद तक आपको इससे मदद मिल सकती है, अपने बालों को सफ़ेद होने से आप बचा सकते हैं। फ्रेंड, शैम्पू आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो डव, सनसिल्क या सतरीठा शैम्पू सबसे ज़्यादा बेस्ट शैम्पू होता है, जिसमें ज़्यादा कोई केमिकल नहीं होता। देखिए, आपको इसे लगाना कैसे है। आपको लेना है प्याज का रस, उसका रस आप निकालेंगे, फिर आप उसे अच्छे से मिला के रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए, उसे रेस्ट पे छोड़ देंगे। फिर आप अपने हेयर को वॉश कर सकते हैं, जैसे आप नॉर्मल शैम्पू से अपने हेयर को वॉश करते हैं, बस आपको वैसे ही वॉश करना है। इसे अच्छे से आप बालों को वॉश करते टाइम आपको अच्छे से क्लीन करना है हेयर को, आपको स्कैल्प पे अच्छे से मसाज देनी है हेड को डाउन करके। आपको फ्रेंड इसके बहुत ही अच्छे और जादुई रिजल्ट, वो भी सिर्फ 7 दिनों में मिलने वाले हैं। तो आप एक बार इसका प्रयोग करके जरूर देखें। वीडियो अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। पास में बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे जो मेरा वीडियो होगा उसकी आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट करके ज़रूर पूछें। ओके बाय फ्रेंड, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।